हलो दोस्तों स्वागत आपका स्लीपी क्लासेज में आज हम आपके सामने एक बहुत ही जरूरी पीस अफ इंफिमिशन लेके आए हैं 7 जुलाई 2019, 7 जुलाई 2019 को हम अपनी प्रिलिम्स की टेस्स सीरीज चुरू कर रहे हैं 2020 के लिए तो उसके बारे में कुछ आपको बताएंगे, उसके बारे में कुछ जानते हैं देखते हैं चलिए सबसे पहले तो कि टेस्स सीरीज आपको जॉइन क्यों करनी चाहिए टेस्स सीरीज की इंपोर्टेंस क्या है तीन पार्ट आंसर है, इसका acronym हमने बनाया है CAP तो C क्या है, C है comprehensive coverage of syllabus तो आपके syllabus में बहुत सारी चीज़े ऐसी है जो हमें पता है, बहुत जरूरी है आपको बताने but not necessarily कि हम उसको किसी lecture का पार्ट बनाके आपको पढ़ा सकते हैं आपको बता सकते हैं, कुछ factual चीज़े हैं, कुछ exceptions हैं कुछ current additions हैं, कुछ नई amendments हैं जो ऐसी हैं, इतनी जरूरी है कि आपको बतानी जरूरी है आपको आनी चाहिए but maybe या तो हम lecture में conventionally deliver नहीं कर सकते या वो lecture already deliver हो चुका है तो किसी ना किसी reason की वज़े से हम tests के थूरू आपको वो बताने की और समझाने की कोशिश करते हैं तो tests को आप knowledge addition समझिए एक knowledge gain करने का तरीका समझिए ना कि सिरफ ये कि आपको test किया जा रहा है of course test किया जा रहा है but हर बार 5-10 questions हर test में ऐसे होते हैं जिनके बारे में आपको कोई भी idea नहीं होता वो हमारी तरफ से एक attempt होती है कि आपकी knowledge में और इजाफा किया जाए और knowledge बढ़ाई जाए through those questions second चीज है accuracy बहुत जादा important है बहुत सारे students हमें ये कहते हैं कि हमारे paper में for example अगर 100 cut off जा रही है तो 95, 96, 97, 98 marks बन रहे हैं तो वो cut off से 2, 3, 4 marks कम पे रह जाते हैं क्यों? क्योंकि 2, 3, 4 silly mistakes कर देते हैं silly mistakes क्या है? कि आपकी accuracy अच्छी नहीं है कि आपने question में question के 2 option तक आप ले आए हैं 4 में से 2 में से आपको sure नहीं है कि कौन सी सही answer है कौन सही option है जो है कम है या कोई चीज ऐसी जो आपको अरड़ी आती है और आप एवर में गलत कर दें तो हो है accuracy में कमी तो हमारी तरफ से attempt यह है कि आपको इतने questions प्राक्टिस करवाएं कि आपकी जो level of accuracy है अगर आपको थोड़ा सा guess work मारना पढ़ रहा है अपना दिमाग utilize करके on the spot कोई एक answer mark करना पढ़ रहा है तो आप इतना सही वो guess work करें कि more than 50% आपका guess work सही हो अगर आप paper में 10 question पे अपना answer जो है guess करके आते हैं और आप 5 सही करते हैं और 5 गलत तो भी आपका जो net result है जो marks है वो positive हैं of course हम यह नहीं कहेंगे कि आप 10 तुके मारो बट अगर आप you know अगर ऐसी situation arise होती है कि आपको 6-7-8 तुके मारने पढ़ते हैं तो कोशिश यही है कि आपने इतने पीछे question किये हो इतनी practice की हो कि 7-8 में से 4-5 तो सही हो तो वो accuracy आपके बढ़ाने की कोशिश करते हैं हम अपनी test series के through तीसरी चीज़ जो है वो है practice कहते हैं the more you sweat in peace the less you bleed in war जितनी जादा practice आप जितनी जादा महिनत आप घर से करके जाएंगे उतना ही जाके आप paper में comfortable होंगे confident होगे कि batsman जब अगर pitch पे उतरता है तो उसमें एक level of confidence होता है कि एक तो ये कि पीछे कितना momentum carry कर रहे हैं कि आप कितने tests practice करके आए हैं और कितने उसमें marks score करते आए हैं तो वो आपके confidence को बहुत boost करता है उसी confidence को लेके आप exam में जाते हैं तो practice करनी बहुत ज़रूरी है आपको पता चलता है आपकी कौन सी गलतियां है कि subject में आपके answer जादा गलत होते हैं क्या आपकी knowledge में weaknesses हैं क्या आपके question paper को attempt करने के तरहीके में weaknesses हैं सारी आप अपनी गलतियां जो हैं अपनी shortcomings हैं अपने drawbacks जो हैं वो analyze करते हैं उनको सुधारते हैं ताकि paper में कम से कम गलतियां हो paper में जो चीज आपको आती है या जिस चीज में आप comfortable हो सकते हैं उसको गलत करने का तो scope ही नहीं बचा है कि 100 में से जो 50-60 questions में आप comfortable है या आपको आते हैं उसमें तो एक भी question नहीं गलत होना चाहिए और वो हम कोशिश करते हैं कि achieve हो हमारी test series के तरूँ cap, coverage, accuracy, or practice why you need a prelims test series schedule क्या है इसका चलिए schedule दिखाते हैं आपके साथ schedule शेयर करते हैं तो first four tests जो है वो जुलाई और august में है और वो 2018 के current phase है right देन अगले जो छे टेस्ट है वो round one है जिसमें 2019 के current phase है plus static syllabus है सारे subjects का similarly round two छे महीनों के current phase है 2019 के और static syllabus है right then round three में current phase है अब ये current phase जो है open है 2019 पूरे साल के कभी भी किसी भी महीने के current phase आप से पूछे जा सकते हैं including जायन या फेब या मार्च ओफ 2020 जब आप से ये test conduct किया जाएगा तो पूरे open current phase है plus static component है उन subjects का जिनका static component थोड़ा बड़ा है तो तीन round तक चलेगा वो then चार टेस्ट है half syllabus के half length test इसमें जैसे half length test 1 है तो history, polity, economy है half length test 2 है तो geography, environment, science है तो syllabus आदा-दा divide कर दिया गया है और उसका test लिया जाएगा then 5th April को test है India yearbook, eco survey और schemes का तो कोशिश यही है कि इन sources में से questions निकालके आपसे इतनी comprehensively हम test करें ताकि इन questions के through ही आपके यह sources cover हो जाए उसके बाद जो आखरी 6 test थे वो full length test है mid April से शुरू है assuming कि आपकी तयारी पूरी हो चुकी है और अब आप सिरफ अपने आपको test कर रहे है analyze कर रहे है देख रहे है कि कौन सा ऐसा syllabus का component है जहां पर अभी भी आपकी थोड़ी सी कमिया है जिनको आप सुधार सकते हैं अगले तेड़ महीने में तो यह 6 full length test है यह 31 test की हमारी prelims 2020 के लिए test series है ठीक है आगे देखते हैं अब price क्या है इस test series का तो देखिए price तो बहुत महंगा है price है कि आप means लिख सकते हैं या आप means नहीं लिख सकते अगर आप test series करते हैं अच्छे से practice करते हैं उसमें से सही से चीज़े सीखते हैं और implement करते हैं pre में तो आप means 2020 लिख रहे होंगे अगर आप join करते हैं और फिर भी महनत नहीं करते हैं तो आप means 2020 लिखने का मौका गवा सकते हैं तो price बहुत जादा है लेकिन cost बहुत कम है cost 7499 प्लस GST है अगर आप video discussions लेते हैं और 5499 प्लस GST है अगर आप video discussions के बिना ही test चाते हैं जिसमें सिरफ questions हो explanations हो और detailed में model answer हो बट video discussion नहीं हो हमारी तरफ से हमेशा यही कोशिश है कि इसको इतना economical रखा जाए कि बचे afford कर पाएं इसको कल 7th July को यह test series शुरू हो रही है अगर आप चाहते हैं पहले ही test से पहले ही दिन से हमारी test series के साथ enroll करना तो आपके लिए एक early bird discount भी है code है मैं भी IAS MAIN BHI IAS आप यह coupon code यूज करके 500 रुपीज का discount पास सकते हैं दोनों ही courses के उपर तो यह उन लोगों के लिए जो पहले ही दिन से हमारे साथ associate होना चाहते हैं we are trying to incentivize you कि पहले ही दिन अगर आप अपने आपको discipline में लेके आएं तो चलते चलते अगले 10 से 12 महीने जो हैं बहुत सही से आपकी एक तयारी हो सकती है तो यह हमारी तरफ से जो हमने आपको communicate करना था हमने कर दिया अब important चीज यह कि अगर तो हमारे साथ आप पहले से जोड़े हुए है और आप familiar है कि हमारा जो paid platform है वहाँ पे prelims की test series कैसे आती है कैसे आप question attempt करते हैं कैसे answer submit होते हैं कैसे feedback मिलता है review, explanations कैसे मिलती है तो आप यहाँ पे video अपना end कर सकते हैं अगर आप नए follower है आप नहीं जानते हैं कि हम लोग test कैसे conduct करते हैं तो यहाँ पे आप continue कर सकते हैं और आपके साथ हम discuss करेंगे कि हम अपनी test series अपने paid platform पे कैसे conduct करते हैं चलिए वो देखते हैं हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे paid platform में तो देखते हैं कि कैसे आप यहाँ पे प्रेकी test series attempt करेंगे तो 2019 test series का एक test लेकर आपको दिखाते हैं आखरी test पे जाते हैं full length test 6 यह कुछ set of instructions आपके सामने instructions पढ़ें और test को शुरू कर दें तो आपके सामने सबसे पहला question है well-be commission क्यू फेमर्स है options है educational reforms relations between British crown and Indian princely states तीसरा police reforms चौथा drain theory तो answer इसका drain theory है save and next अगला question वेदर ने आप salt सत्य अगरे मार्च किस अंड़र्टेक किया था गांदी जी, पेरियार, राजा जी या किलेपन तो answer इसका राजा जी है save करें आगे बढ़ें Montague Campsward reforms पे है ये आप कुछ भी option मार्क कर दें आगे बढ़ें दें अगें mark any answer देखते हैं कि क्या गलत है, क्या सही दें newspaper और editor मैच करने है सुदे समित्रन जी, सुप्रमनी आयर ठीक है बंगॉली, सुदेंटरन अब एनर जी भी ठीक है सुधारक अगें न से नहीं गोपाद कृष्टन गोख ले तो one and two save and next करें अब समित करके देखते हैं पांच क्वेशन पांच हमने देंट किये समित रिजल्ट देखते हैं तो रिजल्ट आपके सामने आ गया कि तीन क्वेशन सही हैं तो गलत solutions देखते हैं पहला सही हुआ हमारा दूसरा भी सही हुआ तीसरा गलत हो गया answer था D हमने mark किया A fourth question answer था D हमने mark किया A then fifth question हमारा सही हुआ sixth question answer हमें बता रहा है B seventh question answer हमें बता रहा है A तो जो हमने mark नहीं किये उनका भी हमें सही आंसर बता रहा है राइट, देन पीछे जाते हैं देखते हैं कि और क्या-क्या हमें information मिलती है, देन हमें top पर यहां पर leaderboard मिल रहा है किसने top किये, कितने marks आए हमें अपनी time distribution मिल रही है, कि हम कौन सा question कितनी speed पर कर रहे हैं जैसे दुवारा देखते हैं यहां पर हमने यह question 18 second में किया first, इसका average time 16 seconds है तो चलो इतना कोई बात नहीं जादा फरक नहीं है, fifth question देखते हैं हमने 15 second में किया average 17 second है, right मान लो यह test 46 बच्चों ने दिया, तो sorry 65 बच्चों ने दिया, जिसमें से 19 में यह question अटेंट नहीं किया 30 का यह सही हुआ, 16 का incorrect हुआ तो यह बिल्कुल आखरी वाला test है, कम बच्चों ने दिया है जो बाकी के test है, बहुत सारे बच्चे वो test देते हैं, तो आपको relative idea हो जाता है, कि अगर आपका question यह सही हुआ है, जैसे मालो third देखते हैं, हमारा यह गलत है, तो 50-50 break है 23 बच्चों का सही हुआ है 23 बच्चों का गलत हुआ है तो अगर जादा तर बच्चे questions सही कर रहे हैं, तो कोशिश कीजिए कि आप गलत नहीं करें आपका भी हो सही हो fourth question देख लेते हैं, कि हमारा गलत हुआ है, लेकिन 24 बच्चों का यह सही हुआ है तो अगर 60-70% बच्चों को वो question आता है तो कोशिश कीजिए कि आपको भी आता हो अगर सिरफ 10-20% बच्चों को आता है ठीक है, फिर आप एक time एक minute के लिए सोच सकते हैं कि कोई बात नहीं, यह मेरी knowledge addition थी, knowledge gain थी, value addition थी बट अगर already बहुत सारे बच्चे वो कर रहे हैं question सही, तो आपको भी आना चाहिए, और यह हमारा analytics हम अपने platform के थुरू आपको देने की कोशिश करते हैं, तो कितना time किस question पर ले रहे हैं बाकी बच्चों के comparison में आपकी क्या performance है, यह सब detailed analytics आपको platform पर मिल जाएगा, तो जो students हमारे साथ पहले से जुड़े हुए हैं, वो familiar हैं इस platform से, जो नए followers हैं, होपफुली आपको समझाया होगा और आपको कुछ फाइदा हुआ होगा तो कल 7th July Sunday को जो पहला test है, उसको जो लोग देने वाले हैं, जो बच्चे को पहले ही दिन से पहले ही test थे, डिसिप्लिन तरीके से test लिखना शुरूर कर रही हैं, सक्सेस उनीका है, आपको all the very best, बाकी लोगों के लिए मैं कहूंगा, कि जितना जल्दी आप एक रिजीम में आ जाएं, एक डिसिप्लिन में अपने आपको ले हैं, उतना आपके लिए अच्छा है, तो कल के लिए all the very best and ये थी हमारी Prelims 2020 की आपके सामने discussion, तो आपको आपसे मिलेंगे test 1 के discussion के साथ तब तक के लिए thank you and all the very best